हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टु मैं चैनल मेगा उनलेंग ट्लासिश देखिए नाउन शुरू भी हो गया था प्रोपर नाउन भी हो चुका है आज कॉमन नाउन होगा तो देखिए common noun common noun का पहले definition देखते हैं क्या है common noun का definition वैसा नाम जिस पर सभी का अधिकार हो समूचे जाती का अधिकार हो एक नाम लेने से समूचे जाती का बोध हो जाए एक नाम लेने से समस्त का बोध हो जाए कहने का मतलब यह है कि जैसे कोई एक्जामपल लेते हैं हम बॉय या रीवर दखिए अगर हम लड़का बोले तो समूचे लड़का का बोध हो गया इससे हम कोई एस्पेसिफाइड नहीं कर रहे हैं कि राम स्याम अगर एस्पेसिफाइड कर दिये तब तो वह पार्टिकुलर नाउन हो जाएगा लेकिन अगर समूचे जाती का बोध होगा तब वह common noun होगा जैसे रीवर का एक्जामपल दिये तो रीवर में भी वही बात है चाहा हुआ गंगा नदी हो ब्रहंपुत्र नदी हो कोई भी नदी हो सब नदी का बोध हो रहा है सिर्फ रीवर से तो रीवर common noun होगा कोई प्र लेने से समस्त का बोध हो common noun का लाता है रीवर हो गया भी लेज हो गया अश्वेंट हो गया यह सब एक्जामपल भी सही है अब देखिए नोट में कुछ बाते लिखते है common noun हमारे समक्ष दो रूपों में आता है पहला singular और दूसरा plural singular अगर रहेगा singular common noun रहेगा तो singular भव लेगा plural common noun रहेगा तो plural भव लेगा singular common noun अपने पहले दा आर्टिकल लेते हैं plural common noun अपने पहले दा आर्टिकल नहीं लेते हैं पराया दा आर्टिकल नहीं लेते हैं यह बात लिखा हुआ है common noun हमारे समक्ष दो रूपों में आता है singular plural जब एक बचन हो तो इसके पहले आर्टिकल लगेगा जब एक बचन हो तो इसके पहले आर्टिकल लगेगा एऐ आप देखिए जैसे भ्रच हैप्ई समझ रहे हैं कि तो देखिए कहीं पे आर्टिकल लगता है plural common noun में भी आर्टिकल लगता है हम यहाँ पे पहले ही लिखवा दियत है कि पराया आर्टिकल नहीं लगेंगे हम यह नहीं बोल रहा है कि हमेशा आर्टिकल नहीं लगेंगे कभी लगता है कब लगेगा? है जब आप किसी को निश्चित बनादी जेगwe 600 पर एक परियोग को निश्चित बनाने के लिए ही होता है जब आप कॉमशनान को निश्चित बना दीजए तब दक परियोग होगा यह सहे दके इव कॉमेनल फ्रशम लिखा हुआ है अगर सींगूलड़ रहता ति थो already article लगता लेकिन plural number, plural number में article नहीं लगता है लेकिन जब common noun plural number को particular बना दिया जाय तब यहाँ डल लेगा इस पर एक example देखते हैं, आईए, देखिए ऐसे common noun में article, common noun, plural number में article नहीं लगता है, लेकिन अगर आप उसे पार्टिकुलर बना दे जाएगा तब वहां पर आर्टिकल लगेगा जैसे एक जामपल है बैंकिंग का कोच्चन है आये दखता है चलिए कोच्चन है देखिया बुपिल पुपिल में सोताइट सेफ अब इस कोलेगे having prepared will to appear in the exam of Indian Railway, Indian Railway are going to Baroda. देखिए यहाँ पर कोच्चन है, बीपीपिल्स मीन्स सिस होता है, इस कॉलेज का सिस जो हम लोग देखिए यहाँ तक एक अंदर से संटेंस घुसेडा हुआ है, का सकते में डाला गया है, लेकिन में संटेंस अब बी आर गोईंग टू बरोडा, बी आर गोईंग टू बरोडा, लेकिन वहां कह रहा है कि हम लोग इस कॉलेज के सिस जो अच्छी तयारी किये हैं, इंडियन रेलवे के टेस्ट में एपिर होने के लिए और हम लोग बरोडा जा रहा है, यहां पर अस्पिसिफाइड कर दिया है, कि इसी कॉलेज के छात्र और कहीं के छात्र नहीं, इसी कॉलेज के छात्र, तो इसमें आर्टिकल लगना चाहिए कि नहीं, common noun हो, abstract noun हो, material noun हो, collective noun हो, कोई noun हो, अगर जब आप किसी को particular कर दिजेगा, तब वहां पर आर्टिकल लगेगा ही लगेगा, तो यहां पर आर्टिकल कौन सा लगना चाहिए, आप संटेंस बिलकुल करेक्ट है, भी, the peoples of this college having prepared bell to appear in the exam of Indian Railway are going to Varoda, चलिए common noun खात्म हो गया, अगले वीडियो में, material नहुना आएगा, फिर abstract नहुना आएगा, फिर collective नहुना आएगा, थैंक यू.